शुक्रवार को करीब 11 से साढ़े ग्यारह बजे के बीच यवतमाल जिले के दिग्रस तहसील में एक बड़ा सड़क हादसा होते होते टल गया। चिचपातल गांव से दिग्रस जा रही एक एसटी बस अचानक नाले में जा फंसी। सूत्रों ने बताया कि एम एच चालीस एन आठ नौ दो सात नंबर की दिग्रस डिपो की बस स्कूली विद्यार्थियों, वरिष्ठ नागरिक आदि बस यात्रियों को लेकर जा रही थी।
ऐसे में बस के ड्राइवर ने ट्रक के साइड से बस निकालने का प्रयास किया, तब बस का संतुलन गड़बड़ा गया और बस रास्ते के बाजू में नाले में जा धसी। जैसे तैसे ड्राइवर ने बस पर नियंत्रण पाया, जिस वजह से बस पलटी होने से बच गई। सूत्रों ने बताया कि बस में लगभग 45 बस यात्री सवार थे, जिसमें अधिकतर स्कूली विद्यार्थी और वरिष्ठ नागरिक शामिल थे। किस्मत अच्छी थी कि इस दुर्घटना में किसी को कोई चोट नहीं आई। इस घटना की वजह से बस में सवार स्कूली विद्यार्थियों को स्कूल पहुंचने में काफी देरी हुई। किस्मत से इस सड़क हादसे में कोई हानि नहीं हुई। सूत्रों ने बताया कि दिग्रस से चिचपाताल रोड बेहद खराब हो चुका है। रोजाना चिचपाताल, वसंत नगर आदि गांवों के विद्यार्थी इस बस में सफर करते हैं, जिस वजह से इस रास्ते से बस का सफर काफी मुश्किल भरा होता है। दूसरी बात यह भी है कि दिग्रस डिपो की जो बसें ग्रामीण क्षेत्रों में दौड़ाई जाती है, उनकी हालत बेहद खराब हो चुकी है। ऐसे में बस डिपो प्रशासन को चाहिए कि वे बसों की दुर्व्यवस्था पर ध्यान दें। साथ ही तहसील के ग्रामीण इलाकों की सड़कों की तत्काल मरम्मत का मुद्दा भी इस सड़क हादसे के जरिए एक बार फिर उजागर हुआ है। INBCN NEWS के लिए दिग्रस से जुबेर खान की रिपोर्ट।